Hello everyone, welcome to PRAKSHI CLASSES. आप लोगों से जैसे प्रॉमिस किया गया था कि हम लोगों ने कल से वीडियोस क्रिएट करना स्टार्ट किया है for your exam HTET PGT Commerce. तो आपसे प्रॉमिस किया था कि रोज़ हम एक नई वीडियोस अपलोड करेंगे। तो similarly I am back with the new video जिसमें हम एक और क्वेश्चन डिस्कस करेंगे और उस क्वेश्चन के साथ उसका पूरा कंसेप्ट को समझेंगे। ये सब मैं इसलिए कर रही हूँ क्योंकि अगर उस क्वेश्चन से रिलेटेड जो टॉपिक है उस टॉपिक में से अगर कोई और क्वेश्चन आ जाता है तो आप उस क्वेश्चन को भी अटेम्प्ट करने के लिए कैपेबल होगे। क्योंकि अगर मैं सिर्फ क्वेश्चंस प्रैक्टिस कराऊँगी आपको तो आप सिर्फ उस क्वेश्चन के आंसर को जानोगे, पर अगर मैं उस क्वेश्चन के साथ आपको कंसेप्ट को समझाऊँगी तो आप उस क्वेश्चन के साथ पूरा कंसेप्ट समझोगे और उस कंसेप्ट में से जितने भी क्वेश्चंस आ सके आप उनको कंप्लीट करके आओगे। So, uh, with PRAKSHI CLASSES, our motive is to understand the concept and crack the exam. जैसे मैंने नीचे लिखा भी है, आप अगर देखें तो learn concepts with MCQ and crack the exam. So all wishing you all the very best for your preparation as well as for your exam. और ऐसे ही आप लोग मुझे सपोर्ट करते रहिए, मैं आपके साथ, अ, आपको ऐसी ही नई वीडियोस प्रोवाइड करती रहूँगी with the MCQs and with its concept. ठीक है। सो, आज का हमारा जो टॉपिक है उसमें भी हम एक नया क्वेश्चन लेकर आए हैं और वो जो क्वेश्चन है आपका Memorandum of Association से रिलेटेड है, जिसे आप बोलते हो एमओए। ठीक है। जो पिछला जो हमने कल वीडियो अपलोड करी थी उसमें जो हमने टॉपिक सीखा था वो था आईडीए, राइट। तो अलग-अलग टॉपिक्स हम सीख रहे हैं, ठीक है। Uh, this is your MCQ series Commerce, uh, for HTET PGT Commerce and for the one who are preparing for UGC NET Commerce exam. So चलिए, uh, आगे क्वेश्चन, uh, video को चलाते हैं और क्वेश्चन का आंसर ढूंढते हैं, ठीक है। Uh, Memorandum of Association contains objective clause, name clause, capital clause और ऑल ऑफ द अबव। ये जो क्वेश्चन है आपका Memorandum of Association से है, जिसको आप एमओए बोलते हो। तो आपके पास इससे और क्वेश्चंस क्या बन सकते हैं कि एमओए स्टैंड्स फॉर, आपको एमओए की फुल फॉर्म बतानी आ सकती है। अच्छा, एक इससे एक और टॉपिक निकल के आता है AOA. What do you mean by AOA? तो एओए आपका है आर्टिकल ऑफ Association. तो नाम याद रखना है, एमओए स्टैंड्स करता है Memorandum of Association और एओए स्टैंड्स करता है आर्टिकल ऑफ Association, ठीक है। इसके बाद आपको अब ये पता चल गया कि एमओए में कुछ क्लॉजेज आते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा ये बनता है कि एमओए में कितने क्लॉजेज आते हैं, क्वेश्चन मार्क। तो हमें नेक्स्ट क्वेश्चन का आंसर ये ढूंढना है कि कितने क्लॉजेज हैं एमओए में। अच्छा, इसके बाद और ये क्वेश्चन बनता है कि objective clause of MOA states that, आपको क्वेश्चन मार्क दे दिया कि क्या बताता है, ऑप्शन दे दिया, आपको बताना पड़ेगा। या आपसे ये पूछ लिया जाए capital clause of MOA states that dash, आपको बताना है, तो that means एक टॉपिक से मैं आपके सामने दस क्वेश्चंस प्रेजेंट करके दे सकती हूँ। इसलिए मैं आपको ये कहती हूँ कि आप एक कंसेप्ट समझो, फिर MCQs पे फोकस करो, ठीक है। बट बेसिकली मैं आपको इस क्वेश्चन का आंसर बता दूँ, जिनको अगर कंसेप्ट नहीं समझना तो उनके लिए पहले ही आंसर मैं लिख देती हूँ। राइट आंसर जो है वो है आपका D, that is all of the above. Memorandum of Association में छह क्लॉज होते हैं बेटा। छह क्लॉज कौन कौन से होते हैं? एक होता है नेम क्लॉज, एक होता है ऑब्जेक्टिव क्लॉज, एक होता है आपका कैपिटल क्लॉज, एक आपका होता है नेम ऑब्जेक्टिव कैपिटल क्लॉज, एक होता है रजिस्टर्ड ऑफिस क्लॉज, ठीक है, एक आपका होता है लायबिलिटी क्लॉज और एक आपका होता है सब्सक्रिप्शन या Association क्लॉज। तो there are six clauses under MOA. तो अगर आपसे पूछ लिया जाए या अगर आपसे बोल दिया जाए the following, which of the following does not belong to the clause of MOA, इन चारों में से ऐसा कौन सा क्लॉज है जो बिलोंग नहीं करता एमओए के क्लॉज से, तो आपको पहले छहों के नाम पता होना चाहिए। अगर आपके पास इन छहों के अलावा कोई नाम आता है तो आपको डेफिनेटली पता चल जाएगा कि ये वाला क्लॉज एमओए का क्लॉज नहीं है। तो आपको क्या याद करना है? आपको ये याद करना है कि एमओए के छह क्लॉज हैं, name clause, objective clause, capital clause, registered office clause, liability clause या सब्सक्रिप्शन क्लॉज, और इसका दूसरा नाम क्या है? Association clause. क्लियर हुआ? तो इसका राइट आंसर ये है कि ऑब्जेक्टिव क्लॉज भी एमओए का पार्ट है, नेम क्लॉज भी एमओए का पार्ट है, कैपिटल क्लॉज भी एमओए का पार्ट है, that is all of the above. ठीक है, बट अब कहानी क्या आती है? कहानी ये आती है कि एमओए होता क्या है। तो एमओए क्या होता है वो मैं आपको बता रही हूँ। Three important documents required to be filed या filled with the registrar of companies in the formation of company. एक कंपनी को बनाने के लिए रजिस्ट्रार ऑफ कंपनी, जो आरओसी होता है, आपसे पूछ लिया जाए ROC stands for, what do you mean by ROC? It is registrar of companies. जहाँ पे कंपनीज रजिस्टर्ड होती हैं, जहाँ पे ये पता चलता है कि ये वाली कंपनी एस्टैब्लिश्ड की गई है इस ईयर में, तो रजिस्ट्रार ऑफ कंपनी आरओसी के पास आपको अपनी कंपनी को रजिस्टर करना होता है, आपको अपनी कंपनी की फॉर्मेशन स्टार्ट करनी होती है। तो उस रजिस्ट्रार ऑफ कंपनी के पास आपको तीन डॉक्यूमेंट सबमिट करके आने होते हैं। तो अगर आपसे पूछ लिया जाए which of the following is the most important document of the company, company के कौन से मोस्ट इंपॉर्टेंट डॉक्यूमेंट्स हैं? It is three most important document. एक होता है MOA, that stands for memorandum of association, एक होता है article of association that stands for AOA, और तीसरा हमारा होता है प्रोस्पेक्टस। ये तीनों डॉक्यूमेंट्स स्टार्टिंग में आपको प्रिपेयर करने पड़ते हैं जब आपकी कंपनी इस्टेब्लिश होने जा रही है, और ये तीनों डॉक्यूमेंट्स आप कंपनी, रजिस्ट्रार ऑफ कंपनीज के पास रजिस्टर्ड करके आते हैं, सबमिट करके आते हैं, जिससे कंपनी की इस्टेब्लिशमेंट फॉर्मेशन स्टार्ट हो सके। क्लियर हुआ पॉइंट? तो MOA, AOA and prospectus are the three most important documents which are filled with the registrar of companies, that is ROC, for the formation of company. Clear?
तो आज जो हमारा मेन टॉपिक है वो है एमओए। अब एमओए होता क्या है? Memorandum of Association और MOA of a company defines the constitution and the scope of powers of the company. अगर आपसे पूछा जाए कि, uh, dash is the document which is required for the formation of company, ऐसा कौन सा डॉक्यूमेंट है जो एक कंपनी की फॉर्मेशन के लिए इंपॉर्टेंट होता है, तो हमेशा याद रखना it is MOA. MOA एक, एक ऐसा डॉक्यूमेंट होता है जिससे कंपनी फॉर्मुलेट होती है, जिससे कंपनी बनती है। और एमओए को <coughs> सॉरी, एमओए को कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ कंपनी बोला जाता है। कॉन्स्टिट्यूशन का मतलब क्या होता है, एक कंपनी किस चीज पे खड़ी है, मतलब उसका बेस क्या है कि वो कैसे काम करेगी, उसका, अ, काम होगा क्या, उसकी क्या पावर्स होंगी कंपनी की, कंपनी कैसे लोगों के साथ कैसे कंपनीज में डील करेगी, कौन से बिजनेस में वो पैसा लगाएगी, कितना शेयर कैपिटल रखेगी, सब कुछ डिफाइन करता है हमारा एमओए। तो जो चीजें एमओए डिफाइन करता है, that's why MOA को क्या बोलते हैं, constitution of the company. Company को किसी भी चीज से रिलेटेड कोई भी डाउट है वो सारे चीजें एमओए में लिखी होती हैं, इसलिए कंपनी जो भी काम करती है वो अपने एमओए के अंडर में रहकर करती है। तो याद रखना एमओए क्या होता है, कॉन्स्टिट्यूशन होता है कंपनी का, और क्या बताता है, scope of powers of the company, कि कंपनी की कितनी पावर्स हैं, कितनी उसकी आर्म्स, अ, अ, फैली हुई हैं, कहाँ तक उसकी आर्म्स जा सकती हैं, किस किस एरिया में वो डील कर सकती है। In simple words, MO is the foundation on which the company is built. मैंने बोला ना बेस, किसी चीज पे, जैसे घर जो है वो हमारी नींव रखते हैं ना हम घर की, सिमिलरली एक कंपनी की नींव क्या है, उसका एमओ है। तो एमओए के बेस पर ही कंपनी बिल्ट अप हुई है, फाउंडेशन है हमारा एमओए जिस पर कंपनी खड़ी हुई है, ठीक है। Memorandum of Association is a legal document which describes the purpose for which the company is formed. MOA में क्या बताया जाता है, ये एक ऐसा डॉक्यूमेंट है जिसमें ये बताया जाता है कि कंपनी क्यों बनाई गई है, उसका काम क्या है, वो मैन्युफैक्चरिंग कंपनी है या वो आपकी ट्रेडिंग कंपनी है या वो आपकी फाइनेंस कंपनी है, किस कैसी रिलेटेड वो आपकी कंपनी है। तो the purpose for which the company is formed. It defines the powers of the company and the conditions under which operates. Uh, MOA में आपकी सारी पावर्स लिखी होती है कंपनी में कि कंपनी हमारी ट्रेडिंग कंपनी है तो ये सिर्फ ट्रेडिंग कंपनी और मैन्युफैक्चरिंग कंपनी के साथ डील करेगी। अ, कंपनी जो है वो इतनी ही इन्वेस्टमेंट करेगी, इससे ज़्यादा इन्वेस्टमेंट नहीं करेगी। कंपनी कोई भी इलीगल ट्रेडिंग में अपना पैसा नहीं इन्वेस्ट करेगी। अ, या का-, मतलब जितनी कुछ भी चीज़ें जो कंपनी से रिलेटेड है वो सब आपकी एमओ में लिखी होती हैं। एमओए में कंपनी की पावर्स लिखे कि कंपनी के पास पावर है कि अगर किसी भी डायरेक्टर ने कुछ भी गलत किया तो कंपनी ये एक्शन लेगी, क्या रिएक्शन होगा कंपनी का, ये सब कुछ आपके एमओए डिफाइन करता है। It is a document that contains all the ru-, rules and the regulations that govern a company relations with the outside world. Company दूसरे के साथ कैसा रिलेशन मेंटेन करके रखेगी, वो सारे रूल्स और रेगुलेशंस लिखे जाते हैं एमओए में। जैसे अगर एक कंपनी है वो किसी और कंपनी के साथ डील कर रही है तो उनके बीच की जो डीलिंग होगी वो किस बेसिस पे होगी, हमारा एमओए में लिखा हुआ है कि जो भी डीलिंग्स होंगी उनके जो मिनट्स होंगे वो सारी आपको एक डॉक्यूमेंट में प्रेजेंट करने। तो ये हमारा एमओए डिफाइन करता है कि जितने भी मिनट्स होंगे उन मीटिंग्स के जो कंपनी दूसरी कंपनी के साथ कर रही है वो सब आपको लिखने हैं। कंपनी को दूसरी कंपनी के साथ इतने अमाउंट की इन्वेस्टमेंट करनी है, ज्यादा नहीं, ये सब लिखा होगा हमारे एमओ में। It is mandatory for every company to have a memorandum of association which defines the scope of its of its operations. MOA mandatory होता है हर एक कंपनी को ऑपरेट करने के लिए। एक कंपनी तभी फॉर्मुलेट होगी, एक कंपनी तभी कंपनी कहलाएगी जब तक उसका एमओए नहीं बनता। तो MOA is mandatory for every company to complete its operations. Once prepared, the company cannot operate beyond the scope of the document. और जब एक बार प्रिपेयर हो गया, आप उस डॉक्यूमेंट के पावर्स के बाहर से कोई भी काम नहीं रख सकते। अगर उस कंपनी, अगर आपके एमओए में ये लिखा हुआ है कि कंपनी 5 लाख रुपए से ज्यादा की इन्वेस्टमेंट नहीं कर सकती, अगर आपने 6 लाख की इन्वेस्टमेंट करी तो एट मीन्स आपने उस डॉक्यूमेंट के बियॉन्ड में जाके काम किया, तो वो जो ड-, जो आपकी, अ, कॉन्ट्रैक्ट होगा, आपने जिसके साथ भी कॉन्ट्रैक्ट किया 6 लाख रुपए की इन्वेस्टमेंट का, वो वॉइड हो जाएगा। Void means it will be zero valid, मतलब उसकी कोई वैलिडिटी नहीं कहलाएगी, वो बिल्कुल जीरो हो जाएगा। क्यों? क्योंकि आपने अपने एमओए के पावर्स के बियॉन्ड जाके काम किया। और एमओए सबसे इंपॉर्टेंट है, ये सबसे एक इंपॉर्टेंट डॉक्यूमेंट है जो कंपनी के कॉन्स्टिट्यूशन को डिफाइन करता है। If the company goes beyond the scope, then the action will be considered as ultra vires. ये वर्ड याद रखना प्लीज, बहुत इंपॉर्टेंट वर्ड है ultra vires. Ultra, ultra vires का मतलब क्या होता है कि अगर आप अपने एमओए डॉक्यूमेंट के बियॉन्ड जाके कुछ भी एक्शन करते हो तो वो क्या कहता है, वो जो ट्रांजैक्शन होती है वो अल्ट्रा वायरस हो जाती है, that is void हो जाती है। That means वो नेग्लिजिबल, सॉरी, that means वो इग्नोरेबल है, उसकी कोई वैलिडिटी नहीं है किसके सामने, in the eyes of law में। फॉर एग्जाम्पल, अगर मैं कंपनी हूँ, ठीक है, मैंने, अ, दूसरी कंपनी, मैं एबीसी लिमिटेड कंपनी हूँ, मैंने डी लिमिटेड के साथ डीलिंग करी कि हम आपको 6 लाख रुपीस का प्रोडक्शन, अ, प्रोडक्शन देंगे गुड्स का, ठीक है, और मेरे एमओए में चीज लिखी हुई है कि हम किसी भी कंपनी को 5 लाख रुपए से ज्यादा का प्रोडक्शन, अ, जो गुड्स हैं वो नहीं देंगे, ठीक है। That means मैंने बियॉन्ड द स्कोप से बात करी, मैं, अ, मेरे जो एमओए में लिखा था मैं उसके बियॉन्ड गई एक्शन, तो that means जो भी कॉन्ट्रैक्ट मेरे और उस कंपनी के बीच में हुआ है वो अल्ट्रा वायर्स हो गया। That means क्योंकि ultra vires means going beyond the powers of the MOA.
और वो जो कॉन्ट्रैक्ट था वो वॉइड हो गया। अगर सामने वाली पार्टी मेरे को स्यू कर सकती है कि मैं, कि मैंने उसके साथ गलत किया, बट सामने वाली पार्टी तभी स्यू कर सकती है, स्यू का मतलब होता है केस कर सकती है, जब तक अगर उसको, उसकी भी गलती है, क्योंकि उसको पढ़ना चाहिए था मेरा एमओ। जब मेरे एमओ में लिखा हुआ है कि मैं डील ही नहीं कर सकती 5 लाख रुपए ज्यादा, तो आपने क्यों हाँ करा कॉन्ट्रैक्ट में? तो दोनों की गलती है। तो यहाँ कॉन्ट्रैक्ट लॉ के सामने जीरो हो जाता है और जो कॉन्ट्रैक्ट लॉ के सामने जीरो हो जाता है उसके अगेंस्ट आप नहीं लड़ सकते। तो ultra vires means going beyond the powers of the MOA, ठीक है। तो इससे एक और क्वेश्चन बन के आता है कि ultra vires means that dash. तो आपको बताना है कि अल्ट्रा वायर्स का क्या मतलब होता है, going beyond the powers of the MOA. It is a foundation on which company is made. The entire structure of the company is determined in the memorandum of association. Memorandum of association में पूरा स्ट्रक्चर कंपनी का डिफाइन होता है कि कंपनी किनके साथ डीलिंग करेगी, कंपनी की शेयर कैपिटल क्या है, कंपनी के जो मेंबर्स हैं उनकी लायबिलिटी क्या है, कंपनी का रजिस्टर्ड ऑफिस कहाँ है, कंपनी का क्या नाम रखा जाएगा, सब कुछ आपके एमओए में डिफाइंड होता है। MOA is a fundamental document for the formation of a company. एक कंपनी को फॉर्मुलेट करने के लिए सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट डॉक्यूमेंट क्या है, फंडामेंटल डॉक्यूमेंट क्या है, MOA. It is a charter of the company. तो ये भी याद रखना, चार्टर का मतलब होता है एक डॉक्यूमेंट, मेन डॉक्यूमेंट, ठीक है। तो कौन कॉन्स्टिट्यूशन है कंपनी का, कौन चार्टर है कंपनी का, एमओए। कौन फंडामेंटल डॉक्यूमेंट है कंपनी का for the formation of a company, MOA. A company which can not be incorporated without a memorandum. Memorandum of association जब तक आपने नहीं बनाया एक कंपनी इनकॉर्पोरेट नहीं हो सकती। इनकॉर्पोरेट का मतलब बनाई नहीं जा सकती। जब तक एमओए रजिस्टर्ड नहीं है, जब तक एमओए बनाया नहीं गया, एक कंपनी अपनी, अ, ऑपरेशंस को स्टार्ट नहीं कर सकती। आप एक कंपनी हो, आप आउटसाइड वर्ल्ड के साथ तभी डील करोगे जब आपके पास एमओए होगा, और एमओए है तो वो रजिस्टर्ड होगा आरओसी के पास, तब जाके आप फॉर्मुलेट करोगे। एक कंपनी को अगर शेयर कैपिटल रेज करनी होती है तो उसके पास अपना एमओए होना चाहिए, तभी तो वो कंपनी कहलाएगी। क्लियर हुआ पॉइंट? तो इस पेज पे आपने बहुत कुछ सीखा कि अल्ट्रा वायर्स क्या होता है, एमओए कौन होता है, एमओए, अ, एमओए चार्टर, कॉन्स्टिट्यूशन होता है कंपनी का, फॉर्म, अ, वो फंडामेंटल डॉक्यूमेंट होता है जिस पे कंपनी फॉर्मुलेट होती है। क्लियर हुआ पॉइंट? तो MOA is the constitution, charter of the company. MOA में लिखा क्या जाता है, कितनी पावर्स हैं कंपनी की, और बिना मेमोरेंडम के एक कंपनी इनकॉर्पोरेट नहीं हो सकती। क्लियर? इसके बाद आपके पास आता है object of registering a memorandum of association और एमओए। क्यों जरूरी है एमओए को बनाना और उसको रजिस्टर्ड करना? The MOA of a company contains the object for which the company is formulated. MOA में जो ऑब्जेक्ट होता है, ऑब्जेक्टिव जो होता है, कंपनी किस पर्पज से बनाई गई है वो लिखा जाता है। It define the scope of its operation. Company बनाई गई प्रोडक्शन है, कंपनी आपकी प्रोडक्शन अकाउंट, प्रोडक्शन फील्ड में डील करती है, कर क्या रही है? इन्वेस्टमेंट। अरे जब हमारी कंपनी ही प्रोडक्शन है, वो अपने पावर्स के बियॉन्ड जा रही है, इसका मतलब वो अपने गलत काम कर रही है। तो इससे ये सेटिस्फाई हो जाता है कि हम अपनी बाउंड्रीज के बाहर नहीं जा सकते।
It identifies the scope of its operation and determine the boundaries it cannot, uh, it cannot cross. कौन सी बाउंड्रीज वो क्रॉस नहीं कर सकती, एमओए हमें बाउंड्रीज के अंदर रखता है। एमओए हमें बताता है कि हमें ये काम ही करने हैं, इसके बियॉन्ड हम काम नहीं कर सकते। एमओए बताता है हमें कितने डायरेक्टर्स रखने हैं, हमें कितने शेयर कैपिटल ऑथराइज करके रखनी है। अगर आप शेयर कैपिटल ज्यादा रेज कर रहे हो जो एमओ में लिखी ही नहीं है, that means आप बाउंड्रीज के बाहर जा रहे हो, और जो भी काम आप बाउंड्रीज के बाहर जा रहे हो वो अल्ट्रा वायर्स बन जाएगा और वो वॉइड हो जाएगा। It is a public document according to section 399 of the Companies Act 2013. Hence, any person who enters into a contract with the company is expected to have the knowledge of MOA. जो भी पर्सन अब उस कंपनी के साथ डील कर रहा है, किसी भी कंपनी के साथ डील कर रहा है, उस पर्सन को पूरी नॉलेज होनी चाहिए उस कंपनी के एमओए की। That means dealing करने से पहले, कॉन्ट्रैक्ट में आने से पहले आपको पता होना चाहिए कि जो कंपनी आपके साथ काम करने जा रही है उसका एमओए वो डिफाइन करता भी है या नहीं, या आप अपने आप ही कर रहे हो। क्योंकि उसके बाद तो जब उसका एमओए डिफाइन नहीं करेगा वो तो प्रूफ कर देगी कि मेरा एमओए तो बता, बोल ही नहीं रहा है जान करने के लिए, तो आपका जो, अ, वो है ट्रांजैक्शन है या कॉन्ट्रैक्ट है वो अवॉइड हो गया, तो लॉस आपके लिए है। तो सामने वाली पार्टी जब भी किसी कंपनी के साथ डील करने जाती है तो उसके पास पूरी नॉलेज होनी चाहिए उसके Memorandum of Association की। क्यों नॉलेज होनी चाहिए? क्योंकि हमें पता होना चाहिए कि उस कंपनी की पावर्स क्या डिफाइन करती है, उस कंपनी, वो कंपनी में क्या, किस पर्पस के लिए वो कंपनी बनाई गई है। It contains details about the powers and the rights of the companies. Under no circumstances can the company depart from the provisions specified in the memorandum. किसी भी केसेस में कंपनी Memorandum of Association के अगेंस्ट नहीं जा सकती। अगर एमओए में ये बात लिखी है तो इसके बियॉन्ड नहीं जा सकते किसी भी सिचुएशन में। और अगर बाय चांस आपने करा भी तो वो अल्ट्रा वायर्स हो जाएगा कंपनी के लिए, और वो जो कॉन्ट्रैक्ट या वो जो ट्रांजैक्शन या कुछ भी अगर आपने किया वो वॉइड मानी जाएगी। That means उसकी कोई वैलिडिटी, उसकी कोई वैल्यू नहीं है in the eyes of law में। क्लियर हुआ पॉइंट? किसी को कोई डाउट हो तो प्लीज आप कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा, ठीक है। फिर आपका आता है फॉर्मेट ऑफ एमओए। अब फॉर्मेट में भी क्या होता है कि ये फॉर्मेट कौन बताता है? सेक्शन 4 बताता है कंपनीज एक्ट का, कि कंपनीज को एमओए बनाना कैसे, किस तरीके से बनाना है। तो tables A to A E जो ए टू ई जो है वो डिफाइन करते हैं। टेबल ए टू ई जो है किसके, कंपनीज एक्ट 2013 के, वो बताते हैं कि फॉर्मेट ऑफ एमओए, ठीक है। तो अगर इस क्वेश्चन से मैं, इस टॉपिक से अगर मैं कोई क्वेश्चन बनाऊं तो मैं लिख सकती हूँ table A to E of Companies Act 2013 defines the format of which document. किसके, किस डॉक्यूमेंट का फॉर्मेट को डिफाइन करते हैं? Is it AOA, is it MOA, is it, uh, FOA और is it none of the above? तो is it MOA, because MOA के फॉर्मेट को डिफाइन करता है टेबल ए टू ई।
अब टेबल ए क्या है? टेबल ए कहता है कि एमओए जो बनना चाहिए, किस, कौन सी कंपनी का एमओए बनना चाहिए? Company limited by shares. Company limited by shares का मतलब होता है वो कंपनी जो शेयर कैपिटल रेज करती है। लिमिटेड बाय शेयर्स का मतलब है इसके जो मेंबर्स होंगे, जितना उनका शेयर है उतना ही आप लिमिटेड है। फॉर एग्जाम्पल, उन्होंने एक बंदे ने सौ रुपए का एक शेयर खरीदा तो वो सौ रुपए के लिए ही लाइबल है कंपनी के। सौ रुपए अगर उसने पे कर दिया, उसके बाद कंपनी उससे एक रुपए भी नहीं मांग सकती। Company limited by shares means share का जितना अमाउंट है उतने तक ही वो लिमिटेड है कंपनी, उतने तक ही कंपनी को उससे, उस मेंबर से पैसा मिलेगा, उससे ज्यादा आप नहीं मांग सकते। टेबल बी कहता है कि वो कंपनी जो कंपनी लिमिटेड बाय गारंटी है and not having a share capital, इस कंपनी के पास कोई शेयर कैपिटल नहीं है बट इस कंपनी में मेंबर्स हैं, उन मेंबर्स ने प्रॉमिस किया है कि हम आपको इतना अमाउंट गारंटी कर, करके देते हैं कि हम ये आपको अमाउंट देंगे। जितना अमाउंट वो बोल रहा है मेंबर और जितना अमाउंट वो एमओए में लिखवा रहा है उतने अमाउंट के लिए कंपनी कैपेबल है कि वो रेज कर सकती है किस उस मेंबर से। और गारंटी का जो कंसेप्ट आता है वो तब आता है जब कंपनी वाइंड अप होती है। वाइंड अप के केस में अगर कंपनी की लाइबिलिटीज बहुत ज्यादा हैं, ठीक है, लाइबिलिटीज मींस उनको बाहर वालों को ज्यादा लोगों को पैसा देना है और उनके पास एसेट्स कम पड़ रहे हैं, तब उस केस में कंपनी उन मेंबर्स को कॉल करेगी जिन मेंबर्स ने अपनी गारंटी दी थी कि हम आपको इतना अमाउंट देंगे, जब उन्होंने एमओए में लिखवाया था कि हम आपको इतना अमाउंट देंगे जब वाइंडिंग अप होगी। तो गारंटी वाला केस का मतलब होता है जो मेंबर्स जिन्होंने गारंटी दी थी कि हम आपको इतना अमाउंट देंगे जब वाइंडिंग अप होगी, पर यहाँ पे कोई शेयर कैपिटल का कोई कंसेप्ट नहीं है। तो उन कंपनीज को एमओए बनाना है under table B. Table C में वो कंपनीज एमओए बनाएँगी जो कंपनी लिमिटेड बाय गारंटी और having a share capital, share capital भी है कंपनी की और कुछ मेंबर्स ने गारंटी भी दे रखी है कि हम आपको इतना देंगे। तो शेयर कैपिटल है तो जितना उस शेयर होल्डर के पास शेयर जितने रुपए का है उतने अमाउंट के लिए कंपनी अलाउड है कि वो मंगवा ले, उससे एक रुपए ज्यादा नहीं मंगवा सकती। और जिन मेंबर्स ने गारंटी दी है उतना अमाउंट वो रेस करवा सकती है, उससे ज्यादा नहीं मंगवा सकती। टेबल डी में आपको फॉर्म है ये for the Memorandum of an unlimited company, वो कंपनी जिसके मेंबर्स की लायबिलिटी अनलिमिटेड है। अनलिमिटेड का मतलब होता है अगर वाइंडिंग अप के केस में हमारे लायबिलिटीज बहुत ज्यादा है, पे ऑफ ज्यादा करना है और एसेट्स हमारे कम है, तो जितने भी मेंबर्स हैं उनकी पर्सनल एसेट्स को भी लिया जाएगा, जो उनके घर में एसेट्स हैं उनसे ज्यादा पैसा मंगवाया जाएगा। That means उनके पर्सनल एसेट्स भी स्टेक पे होते हैं। यहाँ पे उनकी लायबिलिटी अनलिमिटेड है, जितना कंपनी को पैसा चाहिए होगा उतना वो मंगवाएगी मेंबर्स से, यहाँ पे कुछ भी डिफाइंड नहीं है।
और टेबल ई में Memorandum Memorandum of Association उन कंपनी को बनाना है जो अनलिमिटेड कंपनी है बट उनकी शेयर कैपिटल है। शेयर कैपिटल से तो उनका जितना शेयर बनना है उससे, उसी से उतना ही पैसा कमा सकती है। एक, एक शेयर होल्डर है जिसने सौ रुपए का शेयर खरीदा है, तो एक शेयर खरीदा है, मान लो उसने पचास रुपए दे दिए, पचास नहीं दिए, तो वाइंडिंग अप के केस में पचास रुपए और मंगवा सकती है क्योंकि कंपनी उससे सौ रुपए कलेक्ट करने के लिए लाइबल है, ठीक है, पर सौ रुपए से ज्यादा नहीं कमा सकती, बट फिर भी वो उससे ज्यादा ले सकती है क्योंकि वो अनलिमिटेड कंपनी है। That means वो कंपनी जो लिमिटेड है ही नहीं, जिसकी मेंबर्स की लाइबिलिटी लिमिटेड नहीं है, वो उनसे ज्यादा भी पैसा कमा मंग, मंगवा सकती है। अनलिमिटेड कंपनी यहाँ पे उनकी शेयर कैपिटल नहीं थी, यहाँ पे शेयर कैपिटल भी है और वो अनलिमिटेड भी है। तो टेबल ए टू सी ई ये बताते हैं कि टेबल ए बताती है वो कंपनीज जो लिमिटेड बाय शेयर्स हैं उनको टेबल ए के फॉर्मेट से मेमोरेंडम ऑफ एसोसिएशन बनाना है। टेबल बी के फॉर्मेट से एमओए बनेगा उन कंपनीज का जो गारंटी है limited by guarantee but share capital नहीं है। टेबल सी जो लिमिटेड बाय गारंटी है और शेयर कैपिटल भी है उन कंपनीज को टेबल सी से फॉर्मेट बनाना है। टेबल डी का फॉर्मेट वो कंपनीज ऑप्ट करेंगी जो अनलिमिटेड कंपनीज हैं और टेबल ई का फॉर्मेट वो कंपनी अडॉप्ट करेंगी जो आपकी अनलिमिटेड कंपनी है प्लस जिनके पास शेयर कैपिटल भी है। तो इसमें से ये आ सकता है कि जो टेबल सी फॉर्मेट है वो कौन सी कंपनी अडॉप्ट करेगी डैश। तो कुछ भी क्वेश्चंस फ्रेम हो सकते हैं, आपको कंसेप्ट पता होना चाहिए, ठीक है। इसके बाद हमारे पास आता है क्लॉजेस, जो मेन क्वेश्चन का कंसेप्ट था, क्लॉज ऑफ एमओए। मैंने आपको छह क्लॉज बताए, name clause, objective clause, capital clause, liability clause और आपका रजिस्टर्ड ऑफिस क्लॉज और आपका सब्सक्रिप्शन क्लॉज जिसको आप एसोसिएशन क्लॉज भी कहते हैं। नेम क्लॉज में आपको क्या याद रखना है बेटा? नेम क्लॉज में आपको ये याद रखना है कि अगर वो आपकी पब्लिक लिमिटेड कंपनी है तो पब्लिक लिमिटेड कंपनी को हमेशा क्या रखना है अपने नेम के साथ, लास्ट में उसको लिमिटेड वर्ड लिखना है। The name of the company must have the word limited for the last, as the last word, अगर वो पब्लिक लिमिटेड कंपनी है। अगर वो प्राइवेट लिमिटेड कंपनी है तो उसका जो नेम होगा कंपनी का उसमें प्राइवेट लिमिटेड वर्ड्स होने चाहिए लास्ट में। क्लियर हुआ? बट ये जो कंसेप्ट है ये एप्लीकेबल नहीं है उन कंपनीज को जो सेक्शन 8 के अंडर कंपनीज आती हैं, ये भी याद रखना, ठीक है। जो सेक्शन 8 के अंडर कंपनीज आती हैं उन, उन कंपनीज को ये कंसेप्ट लाइबल नहीं है कि उनको पब्लिक लिमिटेड, लिमिटेड लिखना है या प्राइवेट लिमिटेड लिखना है, ठीक है। Who must include one of the following words, पर उनको ये वर्ड्स कुछ ना कुछ लिखने पड़ेंगे, फाउंडेशन या फॉरम या एसोसिएशन या फेडरेशन, चैम्बर, चैम्बर्स, कॉन्फेडरेशन, काउंसिल या इलेक्ट्रिकल ट्रस्ट। तो ये जो कंसेप्ट है नेम क्लॉज कि वो पब्लिक लिमिटेड कंपनी है तो लिमिटेड लिखेगी और अगर प्राइवेट लिमिटेड कंपनी है तो प्राइवेट लिमिटेड लिखेगी। ये क्लॉज उन कंपनीज को लाइबल नहीं है जो section 8 of the companies act में आती हैं, पर वो जो कंपनीज हैं उन्हें कोई ना कोई इनमें से एक वर्ड अपने साथ एडजस्ट करना होगा।
नेम क्लॉज में कुछ और चीजें भी हैं जो मैं सिर्फ बताना चाह रही हूँ। अनडिजायरेबल नेम अवॉइड करे जाने चाहिए, ठीक है। Injection if identical name adopted, identical name नहीं होना चाहिए। जो कंपनी का नाम ऑलरेडी बना चुकी है, जो कंपनी ऑलरेडी इस्टेब्लिश्ड है, उसी कंपनी का नाम आप अपनी कंपनी के नाम से नहीं जोड़ सकते। आप कोई भी नाम लिख सकते हैं बट वो अनडिजायरेबल नहीं होना चाहिए, ठीक है। या आप आ, कोई भी ऐसा नाम नहीं यूज करना चाहिए जो आपके सेंट्रल या स्टेट गवर्नमेंट के नेम से रिलेटेड है या यूएनओ डब्ल्यूएचओ से रिलेटेड है, तो आपको ऐसे नाम यूज नहीं करने। क्लियर हुआ पॉइंट? तो नेम क्लॉज ये कहता है। फिर आपका आता है registered office clause. Registered office clause क्या कहता है, इसको स्पेसिफाई करना है रजिस्टर्ड ऑफिस क्लॉज में the state in which the registered office of the company will be situated. जो कंपनी आप फॉर्मुलेट करने जा रहे हो उस कंपनी का रजिस्टर्ड ऑफिस किस स्टेट में होना चाहिए आपको वो बताना है, क्योंकि अभी कंपनी बनाई नहीं गई है तो हो सकता है आप जहाँ कंपनी बना रहे हैं आप वहीं अपना रजिस्टर्ड ऑफिस खोल रहे हैं उस स्टेट में, या आपने कहीं और प्लान किया बट आपको स्टेट डिफाइन करनी है उसी टाइम पे, उस स्टेट में कहीं पर भी आप अपना रजिस्टर्ड ऑफिस खोल सकते हैं। तो स्टेट बतानी है आपका कंपनी के रजिस्टर्ड ऑफिस की, ठीक है। It is a place of residence and is used for the purpose of all communication with the company. क्यों? क्योंकि कुछ भी अगर डॉक्यूमेंट्स आएँगे, क्योंकि अभी बनी नहीं है कंपनी, जितने भी डॉक्यूमेंट्स उस कंपनी में आएँगे, हो सकता है वो कंपनी जो है अभी बनी नहीं है, वो पहले से ही कॉन्ट्रैक्ट्स में आ रही हो लोगों के साथ, तो उस टाइम पे वो जो कॉन्ट्रैक्ट्स बनाए जा रहे हैं वो कहाँ पे पहुंचेंगे, तो वो ऐसी जगह आपको बतानी है, रेजिडेंस प्लेस बतानी है जहां पे आप सारी कंपनी की कम्युनिकेशन डील आउट हो सके, जितने भी लेटर्स आने हैं कंपनी के, जितने भी कॉन्ट्रैक्ट्स आने हैं वो उस प्लेस पे पहुंच सके, इसलिए आपको स्टेट बतानी है उस रजिस्टर्ड ऑफिस की। Every company shall have a registered office from the day on which it begins to carry on business or from the 30th day after its incorporation, whichever is earlier. जिस दिन से उसने अपना बिजनेस को कैरी करना स्टार्ट किया उस दिन से उसके पास एक रजिस्टर्ड ऑफिस होना चाहिए, या जिस दिन से वो इनकॉर्पोरेट हुई है। इनकॉर्पोरेट का मतलब होता है कंपनी बनी नहीं है, इनकॉर्पोरेट का मतलब होता है कंपनी रजिस्टर्ड हो गई है आरओसी के पास, अभी बनेगी, तो उस दिन के थर्टीएथ डे तक आपको अपना रजिस्टर्ड ऑफिस बताना है। जितने भी कम्युनिकेशंस, नोटिसेस, लेटर्स आएंगे वो उसी रजिस्टर्ड ऑफिस में आएंगे, ठीक है। और इसमें यहाँ पे आपको रजिस्टर्ड ऑफिस का स्टेट बतानी है, ठीक है। Third, objective clause. It must specify the object for which the company is being formulated. किस पर्पस से कंपनी बनाई जा रही है। If the company changes its activities, कि हमने बोला मैन्युफैक्चरिंग कंपनी है, अब वो ट्रेडिंग कंपनी में आ रही है, तो अगर वो अपनी एक्टिविटीज को चेंज कर रही है which are not reflected in its name. पहले आप बता रहे थे कि वो प्रोडक्शन कंपनी, मैन्युफैक्चरिंग कंपनी और उसके नाम वही बताता था मैन्युफैक्चरिंग कंपनी है, अब उसका नाम आप उसकी एक्टिविटी बदल रहे हो और नाम उसकी मैन्युफैक्चरिंग वाला लिखा हुआ है, then it can change its name within six months और changing its activity. The company must comply with all the name change provisions. तब उसको केस में अगर वो एक्टिविटी बदल रही है, अपना पर्पस ही बदल रही है, तो उसको अपना नेम भी बदलना पड़ेगा, पर वो सिक्स मंथ्स के अंदर अंदर बदलना पड़ेगा। तो ऑब्जेक्टिव क्लॉज बेसिकली बताता है किस पर्पस से कंपनी बनाई गई है।
अगर वो अपना पर्पस बता रही है तो उस पर्पस के बियॉन्ड कंपनी नहीं काम कर सकती। नेक्स्ट आपका आता है लायबिलिटी क्लॉज। लायबिलिटी क्लॉज बताता है मेंबर्स जो है कंपनी के उनकी लायबिलिटी को, कि उनकी लायबिलिटी लिमिटेड होगी या अनलिमिटेड होगी। अगर एक कंपनी लिमिटेड बाय शेयर्स है तो it would specify if the liability of its member is limited to any unpaid amount on the share that they hold. अगर एक कंपनी लिमिटेड बाय शेयर्स है तो उस मेंबर की जो, अ, लायबिलिटी होगी वो वहीं तक होगी जितना उसने अनपेड अमाउंट है शेयर्स पे। जैसे मैंने अभी आपको बताया सौ रुपए का शेयर एक ब-, बंदे ने खरीद रखा है शेयर होल्डर ने, तो उसने पचास रुपए पे कर दिए, तो जो अनपेड अमाउंट है पचास रुपए, उस शेयर होल्डर की लायबिलिटी उतनी ही रहेगी जितनी उसकी शेयर्स की वैल्यू है। अगर for a company limited by guarantee है, it should specify the amount undertaken by each member to contribute. उस केस में हर एक मेंबर ने जो एमओए में लिखवाया था कि हम इतना अमाउंट की गारंटी देते हैं कि हम इतना अमाउंट कंट्रीब्यूट करेंगे, वो स्पेसिफाइड अमाउंट है, उतनी उस बंदे की लायबिलिटी है। The assets of the company when it's wind up, this is provided that he is a member of the company when it's wind up or the winding up happens within 1 year of him ceasing to be a member. In the latter case, the debts and liability considered would be those contracted before he ceases to be a member. वही केस है कि किस जिस केस में वाइंड अप होने वाले के केस में वाइंड अप होने वाले केस में जितना भी अमाउंट उसने अंडरटेक किया था टू कंट्रीब्यूट, कि कितना अमाउंट उसने कंट्रीब्यूट किया था वो उतने की उसकी लायबिलिटी है उस मेंबर की। The cost, charges and the expenses of winding up and the adjustment of the rights of contributors among them. और जो कॉस्ट और जो चार्जेस एक्सपेंसेस लगेंगे वाइंडिंग अप के भी, वो भी कंट्रीब्यूट करेंगे आपके वो मेंबर्स जिन्होंने गारंटी दी थी। तो लायबिलिटी क्लॉज में बेसिकली बताया जाता है कि अगर कंपनी लिमिटेड बाय शेयर्स है तो उन जो लायबिलिटी है मेंबर्स की वो लिमिटेड है only up to the amount of unpaid amount of shares. अगर कंपनी लिमिटेड बाय गारंटी है तो जितना, अ, क-, मेंबर्स की लायबिलिटी लिमिटेड है ओनली जितना उन्होंने प्रॉमिस किया था कि वो क-, गारंटी जिन्होंने दी थी कि कितना वो कंट्रीब्यूट करेंगे। नेक्स्ट आपका आता है कैपिटल क्लॉज। कैपिटल क्लॉज तभी वैलिड होता है जो कंपनीज आपकी शेयर कैपिटल रखती हैं, और इस कंपनी में आपको बताना होगा, इस एमओए में आपको बताना होगा कैपिटल क्लॉज के कि कंपनी की ऑथराइज्ड कैपिटल क्या है, उस ऑथराइज्ड कैपिटल को आपने कितने इशूड कैपिटल बनाई है, कितने नंबर ऑफ शेयर्स आप इशू करेंगे और उनकी फिक्स्ड अमाउंट क्या है, अ, ठीक है। Further it must state that the name of each member and the name number of shares against their member. तो कैपिटल क्लॉज में बेसिकली कैपिटल क्लॉज उन कंपनीज के रिलेटेड है जिनकी शेयर कैपिटल है, एक कंपनी के पास कितनी ऑथराइज्ड कैपिटल है, वो कितना इशू कर रही है शेयर्स, कितने नंबर ऑफ शेयर्स इशू कर रहे हैं, कितने अमाउंट के उसने डिनोमिनेशन के कितने अमाउंट के उसने शेयर इशू करे हैं, कितने शेयर होल्डर्स बने हैं, हर एक शेयर होल्डर के पास कितना अमाउंट ऑफ शेयर है वो भी स्पेसिफाइड होता है अंडर कैपिटल क्लॉज। नेक्स्ट आपका आता है सब्सक्रिप्शन क्लॉज या Association क्लॉज। ये प्लीज नाम याद रखिएगा, इसका नाम सब्सक्रिप्शन क्लॉज भी है और Association क्लॉज भी है।
The subscription clause states that who are signing the memorandum. Memorandums को जो लोग साइन करते हैं उन्हें बोलते हैं सब्सक्राइबर्स टू मेमोरेंडम। ये भी अभी हम आगे पढ़ेंगे। Each subscriber must state the number of the shares he subscribing to. अगर एक सब्सक्राइबर है तो सब्सक्राइबर के पास मिनिमम एक शेयर अलॉट होना ही चाहिए, उसको एक शेयर खरीदना ही पड़ेगा कंपनी का, तभी वो सब्सक्राइबर बनेगा। और सब्सक्राइबर वो लोग होते हैं जो कंपनी अभी ब-, बनने के बाद नहीं आते, कंपनी को फॉर्मुलेट करने से पहले ही वो लोग होते हैं हमारे पास, वो उनको बोलते हैं सब्सक्राइबर और वही एमओए को साइन करते हैं। The subscribers have to sign the MOA in presence of two witness. Subscriber के साथ दो विटनेस और होने चाहिए और हर एक सब्सक्राइबर को कम से कम एक शेयर एटलीस्ट करना, सब्सक्राइब करना ही पड़ेगा। और सब्सक्राइबर ही जो होते हैं वो मेमोरेंडम को साइन करते हैं, इसलिए इसमें सब्सक्रिप्शन क्लॉज लग जाता है कि किन लोगों ने मेमोरेंडम को साइन किया, उसमें ये सब दिखाया जाता है। क्लियर हुआ? तो ये छह क्लॉजेस थे आपके Memorandum of Association के, इसमें और भी हैं। ये देखो सब्सक्राइबर्स कौन होते हैं, फर्स्ट शेयर होल्डर्स होते हैं कंपनी का, कि कंपनी के अभी बनी नहीं है पूरी, फॉर्मुलेट नहीं हुई, इनकॉर्पोरेट हुई है, उसी टाइम पे एमओए बन रहा है और उस एमओए को कौन साइन कर रहा है और उस टाइम पे कंपनी के शेयर्स कौन खरीद रहे हैं। तो पहले जो शेयर होल्डर्स होते हैं कंपनी के वो सब्सक्राइबर्स होते हैं, ये वो पीपल होते हैं जो इकट्ठे आते हैं और कंपनी को फॉर्मुलेट करते हैं। The name of each subscriber along with उसके पास कितने शेयर्स है along with their particulars are mentioned in the memorandum. हर एक कंपनी के नंबर ऑफ सब्सक्राइबर्स डिफरेंट होते हैं। ये पॉइंट याद रखना है कि प्राइवेट कंपनी को बनाने के लिए मिनिमम नंबर ऑफ सब्सक्राइबर्स कितने चाहिए, दो। दैट मींस प्राइवेट कंपनी है तो उसके एमओए को कौन साइन करेंगे, दो सब्सक्राइबर्स साइन करेंगे मिनिमम। अगर पब्लिक कंपनी है तो सात या सात से ज्यादा सब्सक्राइबर्स चाहिए साइन करने के लिए, और अगर वन पर्सन कंपनी है तो सिर्फ एक पर्सन चाहिए सब्सक्राइबर किसको साइन करने के लिए, एमओए को। बेसिकली ये दो, सात और एक ये है कि कितने नंबर ऑफ पर्सन्स चाहिए required to formulate a company, और कंपनी को फॉर्मुलेट और फॉर्म करने के लिए एमओए चाहिए होता है। तो बेसिकली, अ, ये थोड़ा सा video लेंथी होगा क्योंकि ये कंसेप्ट बहुत इंपॉर्टेंट है, इससे बहुत सारे क्वेश्चंस बन सकते हैं, इसलिए मैं ज्यादा फोकस कर रही हूँ इस कंसेप्ट पे। एमओए क्या, अ, अब आता है एक और क्वेश्चन बन सकता है कि एमओए बताता क्या है। एमओए हमेशा किसके साथ रिलेशंस बताता है, एक कंपनी का अपने स्टेक होल्डर्स के साथ। स्टेक होल्डर्स कौन होते हैं, जो आउटसाइड वर्ल्ड होता है, that is share holders, creditors, आपके debenture holders, preference share holders, equity share holders. तो कंपनी का स्टेक होल्डर्स के साथ कैसा रिलेशन होगा ये डिफाइन करता है हमेशा एओए, ठीक है। और सेक्शन थ्री कंपनीज एक्ट का बताता है इंपॉर्टेंस, मेमोरेंडम की क्यों इंपॉर्टेंस है फॉर रजिस्टरिंग अ कंपनी। एक कंपनी को रजिस्टर करने के लिए एमओए चाहिए ही क्यों है, ठीक है।
अगर एक पब्लिक कंपनी है तो सेवन और मोर पर्सन चाहिए मेमोरेंडम को साइन करने के लिए या मेमोरेंडम की रजिस्ट्रेशन करने के लिए। प्राइवेट कंपनी में दो या दो से ज्यादा और वन पर्सन कंपनी में एक पर्सन से ज्यादा। In all the above cases ये जो जितने भी पर्सन हैं ये क्या कहलाएँगे, ये फर्स्ट सब्सक्राइब करेंगे मेमोरेंडम को before registering the company with registrar. ROC के साथ रजिस्टर करने के लिए, एमओए को रजिस्टर करने के लिए पहले आप अपने एमओए को साइन करवाओगे। किससे साइन कराओगे? सात सब्सक्राइबर से पब्लिक कंपनी के केस में, प्राइवेट कंपनी के केस में दो सब्सक्राइबर से और वन पर्सन कंपनी के केस में वन पर्सन से। Memorandum ऑफ Association एसेंशियल होता है, एसेंशियल मींस मोस्ट इंपॉर्टेंट होता है फॉर रजिस्ट्रेशन ऑफ कंपनी। ठीक है। Uh, for incorporation of a company, MOA and AOA of a company must be duly signed by the subscriber and filed with the registrar. ये तो आपने ऑलरेडी पढ़ लिया। मेन पर्पस आता है कि एमओए चाहिए क्यों होता है। एमओए अलाउ करता है शेयर होल्डर को to know about the company before buying its share. एक शेयर होल्डर जो होता है वो कंपनी के शेयर्स खरीदने जा रहा होता है, तो एक शेयर होल्डर को कैसे, शेयर होल्डर कैसे पता करेगा कि मुझे इस कंपनी के शेयर खरीदने हैं नहीं? शेयर होल्डर को पता करने के लिए कि कंपनी कैसी है वो उसका एमओए पढ़ता है। This helps the shareholder determine how much capital will they invest in the company. तो, तो शेयर होल्डर को ये पता करना होता है कि वो कितना अमाउंट इन्वेस्ट करे उस कंपनी में, वो कंपनी कैसी है शेयर, शेयर्स को खरीदने से पहले। It provides information to all the stakeholders who are willing to associate with the company in any way. जितने भी स्टेक होल्डर्स चाहते हैं कि हम इस कंपनी के साथ जु-, जुड़े, वो सारी इंफॉर्मेशन देता है एमओए का। The prospective shareholders shall know the purpose for which their money is going to be used. अब एक पर्सन अपना पैसा लगा रहा है उस कंपनी में, तो उस पर्सन को पता होना चाहिए ना कि वो कंपनी आगे किस किस में पैसा लगाएगी मेरा। तो शेयर होल्डर को ये पता होना चाहिए कि किस पर्पस के लिए मेरा पैसा कंपनी यूज करेगी और कितना रिस्क कंपनी अंडरटेक कर सकती है, कितना प्रॉफिट वो मुझे कमा के दे सकती है। ये सब आपके एमओए में लिखा होता है। तो एमओए इसलिए चाहिए कि शेयर होल्डर को पूरी इंफॉर्मेशन मिल सके कंपनी के बारे में। The outsiders dealing with the company shall know the certainty, the objects of the company. जो लोग कंपनी के साथ डील कर रहे हैं उन लोगों को पता होना चाहिए कि कंपनी का ऑब्जेक्ट क्लॉज क्या है, ऑब्जेक्टिव क्या है और क्या कॉन्ट्रैक्चुअल रिलेशंस होंगे into which they contemplate to enter into the companies within the, जिस पर्पस के लिए वो एंटर कर रहे हैं, जिस पर्पस के लिए वो कॉन्ट्रैक्ट बना रहे हैं कंपनी के साथ, क्या वो जो कॉन्ट्रैक्ट का पर्पस है वो कंपनी के पावर्स के अंदर आता भी है या नहीं। तो ये सारी चीजें आपके एमओए में डिफाइंड होती हैं। तो एमओए क्यों चाहिए होता है? एमओए इसलिए चाहिए होता है कि जो स्टेक होल्डर कंपनी के शेयर होल्डर बनने जा रहे हैं या क्रेडिटर्स बनने जा रहे हैं या प्रेफरेंस शेयर होल्डर्स बनने जा रहे हैं, उनको ये पता चल सके कि कंपनी है कैसी, कंपनी, कंपनी कितना रिस्क टेक ओवर कर सकती है, कंपनी, अ, कहाँ पे हमारा पैसा लगाएगी, कंपनी हमें कितना प्रॉफिट रिटर्न कमा के देगी। और जो लोग कंपनी के साथ कॉन्ट्रैक्ट डीलिंग में आ रहे हैं तो वो जो कॉन्ट्रैक्ट है, जिस ट्रांजैक्शंस में वो आ रहे हैं, क्या वो कंपनी के पावर्स या ऑब्जेक्ट्स के अंडर आता है या नहीं, ये सारी चीजें हमारा एमओए डिफाइन करता है।
और एक इसमें नया टॉपिक आता है ऑल्ट्रेशन। ऑल्ट्रेशन का मतलब होता है जब आप अपने एमओए में बढ़ावट करना चाहते हो। जैसे फॉर एग्जांपल मैंने आपको केस बताया था कि हम जो एक कंपनी दूसरी कंपनी के साथ ट्रांजैक्शन में डील कर रही है कॉन्ट्रैक्ट में छह लाख के प्रोडक्शन में, जबकि हमारी जो एमओए की पावर्स कहती है वो कहती है आप पाँच लाख से ज्यादा प्रोडक्शन अमाउंट नहीं लगा सकते किसी कंपनी के साथ। तो मुझे पहले क्या करना पड़ेगा, मुझे पहले अपना एमओए ऑल्टर करना पड़ेगा। That means कुछ चेंजेस लाने पड़ेंगे अगर मुझे ऐसे कॉन्ट्रैक्ट करना है तो। तो ऑल्ट्रेशंस का मतलब होता है या तो जो जो चीजें आपकी पावर्स लिखी गई हैं एमओ में आप उन्हें एडिशंस करो या हटा दो, ओमिट कर दो या सब्सटीट्यूट कर दो, उन वैल्यूज को दूसरी वैल्यूज के साथ चेंज कर दो। तो ऑल्ट्रेशन या ऑल्टर का मतलब होता है एडिशंस, ओमिशंस या सब्सटीट्यूशन। एक कंपनी ऑल्टर कर सकती है अपने एमओए को only to the extent as permitted by the act. Companies act में जो चीजें लिखी हैं उसके अकॉर्डिंग ही आप अपने एमओए को ऑल्टर कर सकते हो, कंपनीज एक्ट के बियॉन्ड नहीं जा सकते। जैसे एमओए के बियॉन्ड नहीं जा सकते, बट एमओए को आप ठीक करके रब करके दोबारा से पावर्स को एड ऑन कर सकते हो, बट वो पावर्स तभी एड ऑन होंगी या तभी ओमिट होंगी, वो तब तक होंगी जब तक कंपनीज एक्ट में वो चीजें लिखी गई हैं। कंपनीज एक्ट के बाहर नहीं जा सकते आप। The company can alter its clauses in the by passing a special resolution. एक कंपनी को अगर अपने एमओए को चेंज करना है, ऑल्टर करना है, तो कुछ पावर्स में चेंजेस लाने हैं, तो उसको एक स्पेशल रेजोल्यूशन पास करना होता है। एक रेजोल्यूशन क्या होता है, एक डिसीजन होता है जो एक मीटिंग में लिया जाता है। There are two types of resolution, ordinary and special. ये भी चीज याद रखना, एक ऑर्डिनरी रेजोल्यूशन होता है और एक आपका स्पेशल रेजोल्यूशन होता है। अगर आपको अपने एमओए में चेंज लाना है तो आपको स्पेशल रेजोल्यूशन पास करना होता है। तो अगर आपसे कोई क्वेश्चन पूछे कि, uh, which kind of resolution is to be passed, uh, when there is alteration in MOA, MOA में ऑल्ट्रेशन लाने के लिए कौन सा रेजोल्यूशन पास करना होता है, it is special resolution. और रेजोल्यूशन क्या होता है, रेजोल्यूशन एक डिसीजन होता है मीटिंग में, और स्पेशल रेजोल्यूशन में जो टू थर्ड मेजोरिटी है उसको इफेक्टिव होना चाहिए। अगर हमने ये बात बोली कि अब हमें छह लाख रुपए का प्रोडक्शन पावर लानी चाहिए ना कि पांच लाख की, तो अगर वो जो मीटिंग में जो मेजोरिटी बैठी है वो मेजोरिटी क्या टू थर्ड जितने लोग बैठे हैं उसमें से टू थर्ड लोग भी अगर बोल दे कि यस हमें चेंज लाना चाहिए तो वो रेजोल्यूशन पास हो जाएगा और फिर एमओए में आप ऑल्टर कर सकते हो। तो एटलीस्ट टू थर्ड जो मेजोरिटी है वो हाँ करे आपके डिसीजंस पे। और alteration to the clause also require the approval of the central government in writing. Plus special resolution के पास होने के बाद आपको सेंट्रल गवर्नमेंट का अप्रूवल चाहिए राइटिंग के लिए, तभी आपका एमओए ऑल्टर होगा। इसमें मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट ये है कि क्या एमओए ऑल्टर हो सकता है? बिल्कुल हो सकता है एमओए ऑल्टर, पर कंपनीज एक्ट के बियॉन्ड जाके आप ऑल्टर नहीं कर सकते। दूसरी बात, एमओए को ऑल्टर करने के लिए स्पेशल रेजोल्यूशन पास होना चाहिए और सेंट्रल गवर्नमेंट की अप्रूवल होना चाहिए राइटिंग में। क्लियर हुआ पॉइंट?
ये सिर्फ लास्ट में कुछ पॉइंट्स हैं, वही बेसिकली जो अभी तक पढ़ा वही है। एमओए क्या है? इंपॉर्टेंट डॉक्यूमेंट है कंपनी का। एमओए किस पर्पस के लिए कंपनी बनाई गई है वो बताता है। MOA rights, privileges and powers of companies बताता है। ये चार्टर होता है कंपनी का, कॉन्स्टिट्यूशन होता है कंपनी का। रिलेशनशिप बिटवीन, अगर आपसे पूछा जाए कि ऐसा कौन सा डॉक्यूमेंट है जो रिलेशनशिप डिफाइन करता है बिटवीन कंपनी एंड आउटसाइडर्स, तो it is only MOA. MOA company और आउटसाइडर्स के बीच के रिलेशनशिप को डिफाइन करता है, जबकि जो एओए होता है आर्टिकल ऑफ Association, वो कंपनी और उसके अंदर के जो मेंबर्स होते हैं उनके बीच में रिलेशंस डिफाइन करता है। ये चीज याद रखना, दोनों में डिफरेंस है। Whole business of the company is built up according to MOA. MOA foundation होता है जिसपे कंपनी बिल्टअप हुई हुई है। एक कंपनी कोई भी ऐसी बिजनेस या एक्टिविटी नहीं कर सकती अगर वो मेमोरेंडम में नहीं लिखी। वो एक कंपनी अपनी वही वाली पावर्स को यूज कर सकती है जो मेमोरेंडम में लिखी है। मेमोरेंडम के बाहर जाके आप कुछ भी काम नहीं कर सकते, और अगर किया तो वो हो जाएगा अल्ट्रा वायर्स, और वो ट्रांजैक्शन क्या बन जाएगी? वो ट्रांजैक्शन आपकी बन जाएगी वॉइड। ठीक है, तो दैट मीन्स आप अगर इतना सीख गए हो मेरे साथ तो अब आपको इसका राइट आंसर बिल्कुल पता होगा कि राइट आंसर क्या है। कितने क्लॉजेस होते हैं हमारे एमओए के? एमओए के हमारे छह क्लॉजेस होते हैं। Name clause, name clause, capital clause, objective clause, subscription clause या association clause, liability clause and registered office clause. ये छह हमारे क्लॉजेस हैं मेमोरेंडम के। Memorandum ऑफ Association को charter of the company, constitution of the company कहा जाता है। Memorandum ऑफ Association को फाउंडेशन, सॉरी फंडामेंटल डॉक्यूमेंट बोला जाता है। Memorandum ऑफ Association फाउंडेशन है कंपनी के बिल्डअप का। Memorandum ऑफ Association में सब्सक्राइबर्स होने चाहिए। कौन होते हैं सब्सक्राइबर्स? वो लोग जो सबसे पहले मिलकर कंपनी को बनाते हैं और जो फर्स्ट शेयर होल्डर्स होते हैं कंपनीज के। और एक सब्सक्राइबर के पास कम से कम एक शेयर होना चाहिए, तभी वो जाके सब्सक्राइबर बनेगा। तो right answer is all of the above. ठीक है, so thank you so much for watching this video. I I know that ये वीडियो थोड़ी लेंथी हो गई है, बट अगर आप इस कंसेप्ट को भी समझें तो आपको पता चलेगा इस video के लेंथी होने का रीज़न क्या था, क्योंकि मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक है। जैसे एमओए कंपनी के स्टार्टिंग के लिए इंपॉर्टेंट है, वैसे ही आप लोगों के लिए ये video का लेंथी होना इंपॉर्टेंट था, क्योंकि अगर ये लेंथी नहीं होगी तो आपको कंसेप्ट नहीं समझ आएगा, और अगर कंसेप्ट नहीं समझ आएगा तो आप ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चंस को अटेम्प्ट नहीं कर पाओगे। So wishing you all the best. I hope आपको video ज़रूर पसंद आएगी। और मैंने आपसे एक क्वेश्चन का जवाब माना, मांगा था कि आपको ये तरीका सही लग रहा है पढ़ाने का कि हम एक MCQ के साथ पूरा कंसेप्ट समझ रहे हैं, ठीक है, या आप सिर्फ MCQs चाहते हैं with only the answers, not the explanation, not the concept. So please मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। <coughs> So thank you so much for watching this video and do subscribe my channel PRAKSHI CLASSES. Don't forget it to subscribe it. Okay, so thank you.